Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? आशा करते हो आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके सामने एक न्यू वीडियो लेके। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ MEESHO की कुछ साड़ियाँ। तो ये जो साड़ियाँ हैं ये है कोमल मैम से रिलेटेड। आप लोग जानते ही होंगे उनको, ऐसा कोई नहीं है कि शायद ही ना जानता हूँ। तो उनकी जो साड़ियाँ हैं बहुत सी लेडीज़ को पसंद आती हैं, लेकिन वो परचेस करने का सोचती, ख़रीद नहीं पाती, क्योंकि क्या होता है वो जो शो करती हैं साड़ियाँ वो इंस्टाग्राम से लेने के बाद ही दिखाती है, रील शेयर करती हैं। लेकिन हम लोगों को अगर इंस्टाग्राम से कुछ लेना है तो सोचना पड़ता है कि पता नहीं ट्रस्टेड पेज है कि नहीं, ऑनलाइन पेमेंट करना है, पता चले कि पेमेंट हम लोग कर दें, हमें प्रोडक्ट्स अच्छा रिसीव ना हो या फिर फ्रॉड निकल जाए। इस तरह से मन में बहुत सारे सवाल पैदा होते हैं। तो इसलिए हम लोग जो है इंस्टाग्राम से शॉपिंग करने के लिए दस बार सोचते हैं कि ख़रीदे कि ना ख़रीदे, किससे पूछे किससे ना पूछे, इस तरह के मन में बहुत सारे सवाल आते हैं। तो इस तरह से मेरी भी हालत हो गई थी। तो मुझे लगा कि क्यों ना मैं आपके लिए इस तरह की साड़ियाँ जो है शेयर करूँ, क्योंकि मेरी जैसी बहुत सी लेडीज़ ऐसी होंगी जिनको इंस्टाग्राम की साड़ियाँ अच्छी लगती होंगी, लेना भी चाहती होंगी लेकिन ले नहीं पाती होंगी इसी रीज़न की वजह से। तो मैंने इसलिए ये वीडियो जो बनाना स्टार्ट कर दिया है आप ही के लिए। मुझे लगता है कि मेरी जैसी जो लेडीज़ है जिनको लेना है उनको मेरी वीडियो से हेल्प हो जाए, मेरी वीडियो देख के वो MEESHO से ले पाए। तो इसलिए मैं ये जो है वीडियो आपके लिए शेयर करती हूँ। बहुत मेहनत से वीडियो बनाती हूँ, बहुत ही प्रोडक्ट्स ढूंढने पड़ते हैं, सर्च करने पड़ते हैं। ईजिली कोई भी साड़ी मुझे अवेलेबल नहीं होती है। बहुत ही ढूंढने के बाद, बहुत सर्च करने के बाद साड़ियाँ जो है मुझे मिलती हैं और मैं ढूंढ ढूंढ के आप लोगों के लिए लेके आती रहती हूँ। कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है जो MEESHO पे मुझे नहीं मिलती तो फिर मुझे इंस्टाग्राम पे ट्रस्ट करके आप लोगों के लिए ख़रीदना पड़ता है। बहुत सारी ऐसी भी पेंडिंग में पड़ी है साड़ियाँ जो कि मुझे इंस्टाग्राम से बाय करनी है, तो थोड़ा मुझे समय लग सकता है उस चीज़ के लिए। तो प्लीज़ आप लोग कनेक्टेड रहना, प्लीज़ मुझे भूलना नहीं, क्योंकि मुझे पता है कि मेरी जो वीडियो है रेगुलर मैं अपलोड नहीं कर पा रही हूँ इसी रीज़न से, क्योंकि मेरे पास जो है प्रोडक्ट्स अभी बहुत ही कम आ रहे हैं। मतलब जैसे कि एरिया वाइज होता है ना, कभी-कभी जल्दी से आ जाते हैं, कभी-कभी लेट, तो इस तरह से प्रोडक्ट जो है मुझे कभी-कभी लेट रिसीव होते हैं, तो मैं वीडियो नहीं बना पाती हूँ। और प्लस अभी बच्चों का जो स्टडी है वो स्टार्ट होने वाला है, ऑफलाइन थोड़ा घर का भी देखना पड़ता है, तो मैनेज करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन फिर भी कोशिश करती हूँ आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करने की। तो प्लीज़ कनेक्टेड रहना कि जो फरमाइश है उनको मैं ज़रूर पूरा करूँगी। आप ये मत सोचना कि दीदी को हम लोगों ने मैसेज कर दिया लेकिन रिप्लाई नहीं किया। रिप्लाई तो मैं करती हूँ, ऐसा नहीं है कि नहीं करती, लेकिन प्रोडक्ट जो है आने में थोड़ा टाइम लग रहा है तो वीडियो भी लेट आ सकती है। लेकिन ये मत सोचना कि वीडियो नहीं आएगी, ज़रूर आएगी। जिन्होंने भी पिक शेयर किए हैं, कोड शेयर किए हैं, सबके वीडियो मैं बनाऊंगी ज़रूर, सबके प्रोडक्ट्स का। तो चलिए बिना बकबक किए वीडियो को मैं स्टार्ट करती हूँ। तो आज की जितनी भी साड़ियाँ मैं आपको दिखाने वाली हूँ वो है कोमल मैम से रिलेटेड। तो सबसे पहले जो साड़ी है वो है ये वाली।
तो ये जो साड़ी है आपने इंस्टाग्राम पे देखी होगी, कोमल मैम ने इसको वेयर किया था। इसका जो MEESHO का ओरिजिनल पिक है मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, और जो कोमल मैम ने वेयर किया था उनका पिक मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, तो आप दोनों भी देख लीजिएगा। जैसी साड़ी MEESHO पे दिखाई थी सेम वैसी साड़ी मेरे पास भी आ चुकी है। बहुत ही सुंदर साड़ी है। मैं आपको बता दूं, जब इसको मैंने वेयर किया था ना, इतनी सुंदर ये साड़ी मुझे लगी, तो मुझे लगा कि ज़रूर आप लोगों से कहना चाहिए कि आपको इसको बाय करना चाहिए। बहुत ही सुंदर है, बजट के अंदर आपको मिल जाती है, थाउजेंड रुपीज़ के अंदर ही आपको ये मिलेगी। तो चलिए बिना कोई देर के वीडियो को स्टार्ट करती हूँ और दिखाती हूँ साड़ी। तो चलिए बात करते हैं इसके ब्लाउज़ पीस की। तो इसका जो ब्लाउज़ पीस है ये देखिए इस तरह से आपको वेलवेट का मिलेगा। ये ना थोड़ा स्ट्रेचेबल वाला वेलवेट है, बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा लग रहा है इसका ब्लाउज़ पीस। ये पूरा सीक्वेंस से भरा हुआ है। कोमल मैम ने जो वेयर किया है सेम वही ब्लाउज़ है ये वाला, जैसा उन्होंने वेयर किया है सेम वैसे ही मुझे भी रिसीव हुआ है। ये आपको 80 सेंटीमीटर का आपको मिल जाता है, लेकिन इसका जो वेलवेट का क्वालिटी है ना वो स्ट्रेचेबल वाला है। ये देखिए इस तरह से ये स्ट्रेच होता है, और प्लस ये सीक्वेंस जो दिए हैं ना ये बहुत ही प्यारे लगते हैं। आप देख सकते हैं कितनी ये झगमग झगमग हो रहे हैं। लेकिन इसका एक जो बुरा पॉइंट है ये है कि ये जो सीक्वेंस को लगाया गया है ना, वो जो वायर नहीं आता है वाइट कलर का वायर जो एकदम से चुभने वाला टाइप नहीं रहता है, उससे लगाया गया है, स्टिक किया गया है, मतलब सिलाया गया है उनको। तो ये जो बैक साइड का पोर्शन है ना ये थोड़ा सा चुभता है। तो अगर आपको इसको स्टिच करवाना है तो आपको इसके अंदर अस्तर लगवाना पड़ेगा। विदाउट अस्तर आप इसको वेयर नहीं कर पाएंगे, बहुत ही चुभेगा। अब पता नहीं अस्तर लगवाने के बाद भी ये चुभता है कि नहीं, उतना तो मुझे कॉन्फिडेंस नहीं है। तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये थोड़ा सा बैक साइड से चुभता है, सामने की तरफ से बहुत ही प्यारा लगता है। अगर आपको साड़ी अच्छी लगती है तो आप इस तरह का ना सीक्वेंस वाले जो ब्लाउज़ नहीं आते हैं जो बैक साइड से पूरे प्लेन रहते हैं, काफ़ी अच्छा फैब्रिक में आपको मिल जाता है, तो आप इस तरह के कलर में वो भी बाय कर सकते हैं अगर आपको साड़ी अच्छी लगती है। तो इस तरह से आपको ये ब्लाउज़ पीस मिलेगा। ब्लाउज़ पीस का जो लंबाई है एक साड़ी के बराबर आपको मिल जाता है। 80 सेंटीमीटर का आपको ब्लाउज़ पीस मिल जाता है, तो आराम से आप इसको स्टिच करवा सकते हैं। चलिए बात करते हैं साड़ी की। तो साड़ी जो है देखिए आपको इस तरह से मिलेगी। ये रहा साड़ी का टक करने वाला पोर्शन, जहाँ से हम फर्स्ट टक करते वो वाला। थोड़ी सी ये लाइट लग रही होगी साड़ी, लेकिन ये बहुत ही प्यारी है। सामने से अगर आप देखेंगे ना तो आपको ये साड़ी ज़रूर पसंद आने वाली है। साड़ी का जो मटेरियल है वो है सैटन सिल्क। बहुत ही प्यारा वाला ये सिल्क का मटेरियल आपको मिल रहा है। तो मुझे ये साड़ी बहुत ही प्यारी लगी। इस तरह से ये मल्टी कलर वाली आपको साड़ी मिल जाती है। नीचे की तरफ से आपको देखिए ये वाला ना यहाँ पे लेस का इस तरह से पोर्शन दे दिया गया है, जिसमें ना ग्रे कलर की लेस है, प्लस इसमें इस तरह से सीक्वेंस लगाए हुए हैं। मतलब ये इसी के अंदर है अटैच, ये निकलने वाले नहीं है। अगर आप सोचेंगे कि ये खींचने से निकल जाएंगे, वॉश करने से, तो ये बिल्कुल नहीं निकलने वाले। मैं आपको सामने से दिखाने की कोशिश करती हूँ, I hope आप देख पाए। ये देखिए इस तरह से ऊपर की तरफ से छोटी सी ग्रे कलर की बॉर्डर है, उसमें ये अटैच है, फिक्स किए गए हैं, तो ये नहीं निकलेंगे। तो ये नीचे की बॉर्डर में आपको इस तरह से मिल जाएगा। अब मैं आपको पल्लू इसका दिखा देती हूँ। पल्लू के तीनों तरफ से आपको सेम यही वाला बॉर्डर दिया गया है, नीचे की तरफ से और तीनों तरफ से। ये देखिए बहुत ही प्यारा लगता है। जैसी साड़ी में दिखाया था कोमल मैम के सेम वैसे ही है। बैक साइड से भी इसका फिनिशिंग काफ़ी अच्छा है। तो मुझे ये साड़ी काफ़ी अच्छी लगी। ये वाला जो बॉर्डर का पोर्शन है आपको यहाँ तक मिलेगा, उसके बाद ये पूरा प्लेन पोर्शन है टक करने वाला, और कुछ भी नहीं है इसमें, अलग से कुछ पैचेस वगैरह कुछ ऐड नहीं है। पूरी साड़ी सेम आपको इसी तरह से मिलेगी। तो साड़ी का जो प्राइस है मैंने स्क्रीन पे मेंशन कर दिया है, तो आप देख लीजिएगा। अब बात करते हैं इसकी प्लेट्स की। तो इसकी जो प्लेट्स आई थी मुझे एट प्लेट्स आराम से आ गई थी। अगर आप मेरे बराबर है तो आपको आठ से नौ प्लेट आराम से इसमें आ जाएगी। तो मुझे ये साड़ी बहुत ही पसंद आई। डेफिनेटली आप ये साड़ी को बाय करें। जैसी दिखाई थी MEESHO पे वैसी ही मुझे रिसीव हुई है। तो इसका जो रीसेलिंग प्राइस है मैंने ऊपर मेंशन कर दिया है। अगर आप इंटरेस्टेड है तो मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर डीएम करें, आपके डीएम का मैं ज़रूर रिप्लाई करूँ। अब मैं आपको सेकंड जो साड़ी दिखा रही हूँ वो भी बहुत ही प्यारी है, बहुत ही सुंदर है। एक्चुअली इतनी प्यारी लगी मुझे ये साड़ी, लेकिन जब मैंने इसको रिसीव किया ना तो थोड़ा सा इसका मटेरियल मुझे अच्छा नहीं लगा। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ साड़ी। तो ये देखिए इस तरह की आपको ये साड़ी मिलेगी। साड़ी का जो MEESHO का ओरिजिनल पिक है मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, और कोमल मैम ने जो वेयर किया है उनका पिक मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ। तो दोनों भी जो साड़ियाँ हैं सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं है, कोई भी चेंजेस नहीं है। जैसे कोमल मैम ने वेयर की है वैसे मुझे MEESHO से साड़ी रिसीव हुई है। तो चलिए मैं बात करती हूँ इसके ब्लाउज़ पीस की। तो ब्लाउज़ पीस जो है आपको दो पोर्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले आपको ये वाला पोर्शन दिखा देती हूँ। तो ये देखिए ये अंदर के अस्तर के लिए आपको प्रोवाइड किया गया है शायद से। तो इस तरह से आपको ये मिल जाएगा। इसका जो मटेरियल है ना वो क्या बोलते हैं, बैंगलोरी सिल्क टाइप में मटेरियल है इसका। तो मुझे इतना अच्छा इसका मटेरियल नहीं लगा, ये अस्तर के लिए ही प्रोवाइड किया गया है मुझे ऐसा लग रहा है। तो ये 80 सेंटीमीटर का आपको दे दिया गया है। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप लगवाइए, अदरवाइज मत लगवाइए। मेरे कहने से जाएंगे तो आप मत लगवाइए। तो टेलर लोग जो है ना अच्छे से अस्तर लगवा के देते हैं, तो आपको उसको लगवाने की ज़रूरत नहीं है। उनको आप ये वाला ब्लाउज़ दे देंगे तो अच्छे से स्टिच करके दे देंगे। तो चलिए बात करते हैं ब्लाउज़ पीस की। ब्लाउज़ पीस जो है आपको देखिए एक मीटर के करीब आपको दिया जा रहा है। तो ब्लाउज़ का जो मटेरियल है मुझे काफ़ी अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा वाला सॉफ्ट वाला नेट आपको इसमें मिल जाएगा। एक मीटर का दिया गया है, प्लस आपको अस्तर के लिए अलग से मटेरियल दिया गया है जो कि 80 सेंटीमीटर का इतना आपको मिल जाता है। ये जो आप पोर्शन देख रहे हैं ना, ये सीक्वेंस वाले ये थ्रेड का, तो ये पूरा नेट के ऊपर काम किया गया है थ्रेड से। प्लस इसमें आपको सीक्वेंस दिखाई देंगे जो कि अभी देखिए चमचम कर रहे हैं, शाइन कर रहे हैं। तो ये सीक्वेंस लगे हैं ब्लैक कलर के, बहुत ही अच्छा वाला, बहुत ही सॉफ्ट वाला इसका नेट आपको मिल जाता है। तो डेफिनेटली आप इसको सिलवा सकते हैं। मुझे ये ब्लाउज़ का मटेरियल बहुत ही पसंद आया, डेफिनेटली आप इसको सिलवाएं और ये बहुत ही अच्छा लगने वाला है। तो इस तरह से आपको ये मिल जाएगा। मैं आपको प्रॉपर एक बार दिखा दूँ।
तो ये देखिए इतना आपको ये ब्लाउज़ का पीस जो है दिया जा रहा है, इतना। तो एक मीटर के करीब आपको ये मिल जाता है। अब मैं बात करती हूँ साड़ी की। तो साड़ी जो है आपको देखिए इस तरह से मिलेगी। साड़ी का जो मटेरियल है वो है सिल्क का। तो सिल्क का मटेरियल आपको पता होगा, तो आपको पता है कि सिल्क का मटेरियल थोड़ा सा हार्ड रहता है, शाइनी रहता है लेकिन थोड़ा सा हार्ड रहता है। तो इस तरह से इसका मटेरियल है। अब बात करते हैं इसके पल्लू की। तो पल्लू में जो है आपको इस तरह से देखिए, ये जो पोर्शन है ये नेट का है। नेट के पोर्शन को इस तरह से फ्रिल किया गया है, उसके बाद ये साड़ी पे अटैच किया गया है। तो ये वाला जो पोर्शन है ये पूरा आपको नेट का मिलेगा, तीनों तरफ से आपको इसी तरह से मिल जाएगा। जैसे कोमल मैम ने वेयर की है सेम वैसी ही ये साड़ी मुझे रिसीव हुई है। लेकिन इसका सिल्क का जो मटेरियल ना वो मुझे अच्छा नहीं लगा। काफ़ी अच्छा शाइनी है लेकिन ये ना थोड़ा हार्ड है, प्लस ये थोड़ा सा मोटा भी है, तो मुड़ वुड़ ओढ़ने के आपके काम नहीं आएगी ये वाली साड़ी। साड़ी में कोई बुराई नहीं है, बस ये साड़ी जो है ना थोड़ी सी मोटी है और पहनने के बाद काफ़ी अच्छी लगती है, लेकिन लुक अच्छा आता है इसका। लेकिन ये थोड़ी सी मोटी है ना तो मुझे इसीलिए अच्छी नहीं लगी। अगर आप लेना चाहते हो तो डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। साड़ी की जो लंबाई चौड़ाई है काफ़ी अच्छी है, साढ़े पाँच मीटर की आपको साड़ी मिलती है। साड़ी की लंबाई भी बहुत ही अच्छी है। इसको जब मैंने वेयर किया था ना, इसका जो प्लेट्स आया था वो आठ प्लेट मुझे आराम से आ गया था। जैसे कि मैंने आपको अभी पहले भी बताया था कि सात से आठ प्लेट या फिर नौ प्लेट्स मुझे आ जाती है आराम से। तो इसमें मुझे आठ प्लेट्स आ गई थी, तो आप देख लीजिएगा। तो इस तरह से आपको ये साड़ी मिलेगी, ये देखिए। और ये रहा इसका टक करने वाला फर्स्ट वाला पोर्शन आपको मिलेगा जो कि पूरा प्लेन है। और ये वाला जो बॉर्डर आपको दिखाया था मैंने, ये आपको नीचे की तरफ से यहाँ तक मिल जाएगा। इस तरह से आपको ये साड़ी मिल रहा है। साड़ी अच्छी है लेकिन साड़ी का जो मटेरियल है सिल्क वाला मुझे अच्छा नहीं लगा। अगर आपको अच्छी लगती है तो डेफिनेटली आप इसको बाय कर सकते हैं। तो इसका जो प्राइस वगैरह है मैंने स्क्रीन पे मेंशन कर दिया है, तो आप देख लीजिएगा। अब मैं आपको दिखाती हूँ थर्ड वाली साड़ी। थर्ड जो साड़ी है वो भी कोमल मैम से रिलेटेड है। एक्चुअली इसका जो कोड है मुझे इंस्टाग्राम पे दिया गया था, प्लस मुझे कमेंट बॉक्स में भी इसका जो है कोड मिला था कि दी प्लीज़ इस साड़ी का रिव्यू कीजिए। मुझे पता है कि थोड़ा मुझे लेट हो गया ये साड़ी का रिव्यू करने के लिए। चलिए बात करते हैं साड़ी की। तो ये देखिए इस तरह की आपको ये साड़ी मिलेगी। इसका जो ओरिजिनल पिक है MEESHO का मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, और जो कोमल मैम ने वेयर किया था उनका पिक मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ। प्लस इसको जो है अभिष्का मैम ने भी वेयर किया था उनका भी पिक मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, तो आप देख लीजिएगा। दोनों ने जो साड़ी वेयर किया है सेम MEESHO में जो साड़ी मुझे मिला है सेम वैसी ही साड़ी है, कोई डिफरेंस नहीं है, कोई चेंजेस नहीं। सबसे पहले बात करेंगे ब्लाउज़ पीस की। तो ब्लाउज़ पीस जो है आपको देखिए इस तरह से मिलेगा। ये ब्लाउज़ पीस नहीं है, ये सिलाया हुआ आपको ब्लाउज़ मिल रहा है। यहाँ पे आपको कोई भी मटेरियल वगैरह नहीं दिया गया। तो आपको ये जो है ना फ्री साइज़ का ब्लाउज़ दिया गया है इस तरह से। सामने की तरफ से आपको ना ये राउंड नेक में मिल जाएगा, ये देखिए।
अब बैक साइड से आपको बहुत ही डीप वाला राउंड नेक मिल जाएगा और बैक साइड से इसमें हुक आपको मिलेंगे। ये देखिए यहाँ पे फोर हुक्स दिए गए हैं और काफ़ी अच्छा इसका मटेरियल है। अंदर की तरफ से काफ़ी अच्छा खासा इसमें अस्तर लगवाया गया है जो कि बहुत ही अच्छा है, बहुत ही सॉफ्ट है। प्लस ये आपको सीवलेस दिया गया है, लेकिन अगर आप सीवलेस नहीं पहनते तो आपको यहाँ पे हैंड भी प्रोवाइड किए गए हैं। तो आप अगर चाहें तो इसमें हैंड भी लगवा सकते हैं अपने हिसाब से। अगर आपको सीवलेस पहनना पसंद है तो डेफिनेटली आप ऐसे भी वेयर कर सकते हैं। यहाँ पे ना आपको अच्छा खासा मार्जिन मिल जाता है। अगर आप मतलब जैसे कि ज़्यादा हेल्दी हैं तो यहाँ से आप ओपन करके यहाँ पे सिलाई मार के वेयर कर सकते हैं। अगर आप मेरे जैसे हैं तो आपको अगर ये बहुत ही बड़ा लग रहा है तो आप यहाँ पे इसको मतलब सिलाई ज़्यादा ये करके भी इसको स्टिच करवा सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा है। ब्लाउज़ का जो मटेरियल का क्वालिटी है बहुत ही औसम है, काफ़ी अच्छे इसमें ब्लाउज़ आपको दिया गया है। तो मुझे ब्लाउज़ के लिए कोई भी बुराई नहीं दिखाई दी। डेफिनेटली आपको ये साड़ी को भी बाय करना चाहिए, बहुत ही प्यारी साड़ी है। ये जो है आपको पैडेड मिलेगा, इसके अंदर आपको पैड प्रोवाइड किए गए हैं, तो आप इसको आराम से वेयर कर सकते हैं। ऊपर का जो मटेरियल है बहुत ही प्यारा वाला सिल्क वाला इसमें मटेरियल दिया गया है। तो मुझे ये ब्लाउज़ बहुत ही अच्छा लगा। तो ये देखिए इस तरह से आपको ये मिल जाएगा। इसका जो साइज़ वहाँ पे मेंशन है वो फ्री साइज़ में आपको दिया गया है, तो फिटिंग अल्टर करवा के पहन सकते हैं। लेकिन मैं अपनी बात बताने जाऊँ ना तो मैं अगर इस तरह के ब्लाउज़ मुझे कोई साड़ी में रिसीव होते हैं ना तो वो मुझे प्रॉपर फिट नहीं आते हैं। मतलब कैसे कि जैसे अभी ये गला है ना तो ये गला बहुत ही डीप है। अगर ये फ्री साइज़ का है तो मेरा जो साइज़ है ना वो थर्टी टू या थर्टी फोर के हिसाब से मैं ब्लाउज़ स्टिच करवाती हूँ, लेकिन ये बहुत ही बड़ा है तो अगर मैं इसको वेयर करना चाहूँगी तो ये बिल्कुल भी मुझे नहीं आएगा। प्लस इसको मैं अल्टर करने के लिए दूँगी ना तो ये अल्टर भी होगा तो भी इतना प्रॉपर मुझे नहीं आएगा जितना कि मैं स्टिच करने के बाद ब्लाउज़ वेयर करती हूँ, उस तरह से मुझे ये नहीं आएगा। तो मुझे ना ज़्यादा करके स्टिच किए हुए ब्लाउज़ नहीं अच्छे लगते, मैं स्टिचिंग करके ही पहनती हूँ टेलर से। तो अगर आपको अच्छा लगता है इस तरह का ब्लाउज़ तो डेफिनेटली आप ये भी पहन सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसी तरह का मटेरियल लेके भी स्टिच कर सकते हैं। अब बात करते हैं साड़ी की। तो साड़ी जो है आपको देखिए इस तरह से मिलेगी, बहुत ही प्यारी वाली साड़ी है। साड़ी में आपको पाँच से छः कलर MEESHO पे अवेलेबल है, आपको जो कलर चाहिए आप परचेस कर सकते हैं। ये जो है मैंने कोमल मैम से रिलेटेड लिया है, उन्होंने जो वेयर किया था वही साड़ी मैंने परचेस किया है। तो चलिए बात करते हैं इसके पल्लू से। देखिए साड़ी जो है आपको इस तरह से मिलेगी। साड़ी का जो फैब्रिक है वो ऑर्गेन्जा है। ब्लाउज़ का जो मटेरियल वहाँ पे मेंशन है वो ऑर्गेन्जा है, लेकिन ब्लाउज़ का मटेरियल ऑर्गेन्जा नहीं दिया गया है। ब्लाउज़ का जो मटेरियल है वो सिल्क वाला दिया गया है। तो कभी-कभी वहाँ पे MEESHO से मतलब जैसे कि गलती हो जाती है डिस्क्रिप्शन लिखने में, तो वो कभी जॉर्जेट को शिफॉन, शिफॉन को जॉर्जेट, बेंगलोरी सिल्क को सिल्क इस तरह से डाल देते हैं। आपको कन्फ्यूजन ना हो इसके लिए क्लियर कर दूं, इसका जो ब्लाउज़ का फैब्रिक वहाँ पे मेंशन है वो ऑर्गेन्जा है, लेकिन मुझे जो रिसीव हुआ वो सिल्क का है। तो चलिए बात करते हैं साड़ी की। तो साड़ी जो है बहुत ही प्यारी है।
आप ये वाला जिगजैग जिगजैग वाला ये पोर्शन देख रहे हैं ना, ये कटिंग किया गया है मशीन से शायद से ही, क्योंकि ना ये देखिए इस तरह से इसमें कट किया गया है। प्लस यहाँ पे गोल्ड कलर के थ्रेड से इस तरह से पाइपिंग के जैसा काम किया गया है पूरी साड़ी के पल्लू में इस तरह से। और बीच बीच में आप ये पैचेस जो देख रहे हैं ना, ये वाले, ये पूरे मोती से भरे हुए हैं, बहुत ही प्यारे हैं। इसमें वाइट कलर के मोती अटैच किए गए हैं और यहाँ पे गोल्ड कलर के जो पाइप नहीं आते हैं, बहुत ही सुंदर लग रहे हैं, बहुत ही प्यारा इसका लुक आता है। और बैक साइड से इसका जो थ्रेड है वो है नायलॉन का, जैसे नायलॉन के थ्रेड नहीं आते, मैं आपको दिखा दूँ ये इस तरह से जो खींचने से हाथ वाथ कट जाता है उस तरह के थ्रेड से इसमें काम किया गया है। बैक साइड से जो है ना कटिंग प्रॉपर नहीं की गई है, तो उसी वजह से थोड़ा सा ये ना चुभने टाइप में हो जाता है, मतलब जैसे ये चुभता है। ये देखिए थ्रेड जो है छोड़ दिए गए हैं, आप देख पा रहे हैं कि नहीं मुझे नहीं पता। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से ये थ्रेड जो है छोड़ दिए गए हैं। अगर इसी को कटिंग करके देते ना तो ये काफ़ी अच्छा लगता है। ये थोड़ी थोड़ी सी बातें ना कभी कभी कस्टमर को बहुत मतलब बुरा फील करवाती हैं, तो MEESHO को इस बात का ध्यान रखना चाहिए। अगर कोई भी प्रोडक्ट्स कस्टमर को दे रहे हैं ना तो काफ़ी अच्छे से पैकेजिंग करके प्लस फिनिशिंग के साथ देना चाहिए। तो ये देखिए थ्रेड आपको मैं दिखा रही हूँ, इस तरह से छोड़ दिए गए हैं जो कि अच्छा नहीं लगता। और ये थोड़े से चुभते भी हैं, मतलब जैसे पहनेंगे ना तो चुभते हैं। बस इसका यही एक पॉइंट मुझे अच्छा नहीं लगा। साड़ी की बात करें तो साड़ी की जो लंबाई है काफ़ी अच्छी है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं है। तो इस तरह से आपको ये पल्लू मिल जाएगा। बीच बीच में आपको ना ये एनिमल प्रिंट्स मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं पैरोट है, प्लस यहाँ पे आपको बटरफ्लाई दिया गया है, प्लस यहाँ पे फिर से आप देख सकते हैं पैरोट है, प्लस ये देखिए इस तरह से यहाँ पे आपको इस तरह से प्रिंट मिल जाएगा बर्ड्स के। तो मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। यहाँ पे बहुत ही प्यारा ये पैरोट का प्रिंट है, बहुत सुंदर लग रहा है। तो मुझे ये साड़ी का जो फैब्रिक है ना बहुत पसंद आया, बहुत ही शाइनी वाला, बहुत ही अच्छा वाला इसका फैब्रिक है। मुझे काफ़ी अच्छी लगी ये साड़ी, प्राइस के हिसाब से भी काफ़ी अच्छी है। बारह सौ रुपये की कुछ मुझे ये रिसीव हुई थी। रोड ओढ़ने के लिए भी काफ़ी अच्छा है। इस तरह की साड़ी अगर आपके पास नहीं है तो आपको एक आध साड़ी इस तरह की लेनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही सुंदर है। जब मैंने इसको वेयर किया ना, ये बिल्कुल भी हेवी नहीं लगी, बहुत ही अच्छे से मैंने इसको मैनेज कर लिया। मुझे काफ़ी अच्छी लगी, बहुत ही लाइट वेट है। यहाँ पे देखिए फिर से आपको ये पैरोट का प्रिंट यहाँ पे दिया गया है। बहुत सुंदर साड़ी है, डेफिनेटली आपको ये साड़ी को बाय करना चाहिए। इसमें बहुत सारे कलर भी अवेलेबल हैं। तो ये रहा इसका टक करने वाला पोर्शन फर्स्ट वाला, और नीचे की तरफ से सेम आपको यही वाला पोर्शन दिया गया है। साड़ी बहुत ही सुंदर है, डेफिनेटली आप ये साड़ी को बाय करें। अगर आपने देख के रखा है, लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली बाय करें, बहुत ही सुंदर है। कि जो लंबाई है काफ़ी अच्छी है, ज़्यादा छोटी भी नहीं है, ज़्यादा बड़ी भी नहीं है, नॉर्मल है। मेरे हिसाब से मुझे आराम से आ गई थी। अगर इसकी प्लेट्स की बात करें तो इसमें मुझे आठ प्लेट आ गई थी आराम से, लेकिन अगर आप मेरे जितने हैं तो आपको आठ, सात से आठ प्लेट ज़रूर आ जाएंगी। इस तरह से आपको ये साड़ी मिल जाएगी।
तो यही था आज का मेरा हॉल वीडियो। अगर आपको मेरे वीडियो के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आपको इनमें से कोई भी साड़ी परचेस करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम ज़रूर करें। वीडियो थोड़ी सी डिले हो रही है, थोड़ा लेट आ रही है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स सपोर्ट करें, क्योंकि जैसे ही प्रोडक्ट्स मुझे रिसीव नहीं हो पा रहे जल्दी जल्दी तो वीडियो जो है लेट हो रही है। बस यही कहना था और आप लोगों का प्यार बनाए रखिए। तो चलिए मिलती हूँ आपको कुछ नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में। Bye bye friends, take care.